Hey everyone, welcome back to Invest with RJ. अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon so that आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। डियर व्यूवर्स, जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बोला था आज के कि आज इवनिंग में ऐसा स्टॉक लाएंगे जो सिर्फ uh, दो रुपये का है, ठीक है। सो उस पेनी स्टॉक्स के बारे में बिल्कुल डिटेल एनालिसिस करेंगे। सो मैं आ चुका हूँ, जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था, आप लोगों को पेनी स्टॉक से बहुत इंटरेस्ट है, सो डेफिनेटली होना भी चाहिए। मैं ऐसे ऐसे पेनी स्टॉक लाऊंगा क्योंकि पता है ये चैनल बिल्कुल न्यू है और इस चैनल की शुरुआत एक ऐसे वीडियो से हुई थी, मैं आप लोगों को डेफिनेटली दिखाना चाहूँगा। आप लोग स्क्रीन पर बने रहिए, इसके बारे में बिल्कुल डिटेल एनालिसिस करेंगे। ये रहा वो, ठीक है, ओरिएंट ग्रीन पावर, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं वन मंथ एगो, ठीक है। सिर्फ सात रुपये का शेयर था उस टाइम पे, सिक्स पॉइंट नाइन फाइव पे उसने अगला लो भी लगाया था उसके दिन। सो आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट नाइनटीन को टच कर चुका है। सो आप लोग इंटरेस्टेड होते हैं पेनी स्टॉक में, सो पेनी स्टॉक्स को भी फिल्टर करने का एक क्राइटेरिया है। इसके ऊपर संडे को मैं एजुकेशनल वीडियो बनाऊंगा क्योंकि आप खुद अपना एक पेनी स्टॉक कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपको मल्टीफोल्ड रिटर्न दे सकता है। मैं किसी पेनी स्टॉक को कैसे सेलेक्ट करता हूँ वो सारे मैं पैरामीटर्स और आपको क्राइटेरिया बताऊंगा, तो आप लोगों को कभी दिक्कत नहीं आएगी और आप लोगों को पेनी स्टॉक में कभी नुकसान नहीं होगा। अभी क्या करते हैं लोग, चार सौ वाला स्टॉक जो चार रुपये पे आ चुका है, ऐसे पेनी स्टॉक को सेलेक्ट करते हैं। और मैं किस पेनी स्टॉक को सेलेक्ट करता हूं जिसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न बिल्कुल ऊपर जा रहा हो, ऐसे स्टॉक को हमेशा सेलेक्ट करना होता है। आप लोगों को ध्यान पे रखिए हमेशा। और इस चैनल से जुड़े हैं तो अपने आप कैपिटल को हमेशा सिक्योर रखिए, क्योंकि वॉरेन बफे सर बोलते हैं कि कैपिटल पे अप्रिसिएशन बाद में सोचिए, कैपिटल प्रिजर्वेशन के बारे में पहले सोचिए। सो इस रूल को आप लोग भी ध्यान रखिए। अगर इस चैनल से जुड़े हैं तो मैं आप लोगों का एक भी रुपये वेस्ट नहीं होने दूंगा स्टॉक मार्केट में। डियर व्यूवर्स, देख सकते हैं लेटेंट व्यू शेयर, वेबसॉल एनर्जी, ये तो रुकने का नाम नहीं ले रहा, परसों ही रिकमेंड किया था, वीडियो बना के डाल दी थी, मोर देन थर्टी परसेंट का रिटर्न मिल चुका है। सो आप लोग भी इस चैनल से जुड़िए। उसके बाद लेटेंट व्यू शेयर मैंने वीडियो के एंड में बोल दिया था परसों, और ये भी ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दे चुका है। सो आप लोग भी इस चैनल से जुड़िए, प्रॉफिट का पार्ट बनिए, ठीक है। बिना किसी देरी के आज की वीडियो की स्टार्ट कर लेते हैं। वो दो रुपये वाला शेयर, उसका नाम है सन केयर ट्रेडर्स लिमिटेड, SCTL इसका नाम है, ठीक है। S C T L N S E, B S E पे है ये कंपनी, एन एस ई पे लिस्टेड नहीं है। सो एक बार इसके बारे में बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। एज यूजुअल मैं हमेशा एनालिसिस करता हूँ, कोई ये नहीं है कि ऊपर ऊपर से कुछ भी बता दूंगा आप लोगों को। Sun Care Traders is engaged in the business of trading in laminates, plywood आपने सुना होगा। अपार्ट फ्रॉम इसके अलावा भी इनका काम है सोलर पावर जनरेशन का। तो चलिए, काम तो अच्छा है इनका, इससे काम नहीं चलेगा। मार्केट कैपिटल देख सकते हैं, बहुत ही रिस्की स्टॉक है, बहुत ज़्यादा रिस्की स्टॉक, इसको माइक्रो कैप में बोल सकता हूँ, ठीक है। ओनली थर्टी एट करोड़, कभी भी मैनिपुलेशन कुछ भी हो सकता है इस स्टॉक में, ठीक है। ऑपरेटर भर भर के मिलेंगे आप लोगों को। करेंट प्राइस देख सकते हैं टू रुपीज़ पे है। स्टॉक का पीई देखिए आप वन थर्टीन है, बुक वैल्यू के पास ही ट्रेड कर रही है कंपनी। आरओसी ठीक है, अच्छी बात है, पॉजिटिव है, रिटर्न इक्विटी भी पॉजिटिव है, लेकिन कुछ खास इंप्रेसिव नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं, स्टॉक वो बुक वैल्यू के नियर ट्रेड कर रही है, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा। इसके आप एक बार पीयर्स को जरूर चेक कीजिए। अडानी एंटरप्राइजेस, ठीक है, आप देख सकते हैं आ, कितनी बड़ी कंपनी है। रेडिंगटन इंडिया, रेन इंडस्ट्रीज, ये कंपनी मुझे बहुत अच्छी लगती है, Rain Industries, Aegis Logistic, MMTC, car trade, ये नई कंपनी है, पीटीसी इंडिया, उसके बाद सन केयर ट्रेडर सबसे नीचे लाई करती है कंपनी, जैसा कि मैंने आपको मार्केट कैपिटल दिखा के ही बता दिया। सो आप लोग इसी हिसाब से अपने कैपिटल को एलोकेट कीजिए, जिसका मार्केट कैपिटल जितना कम होता है वो उतना ही ज़्यादा रिस्की होता है, या तो बहुत सूटअप करेगा या तो बहुत ही ज़्यादा गिर जाएगा, आपके कैपिटल को कभी भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। उसके बाद बात कर रहे थे इसके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। क्वार्टरली रिजल्ट में अगर दम होगा तो डेफिनेटली शेयर को बाई टैग दे दूंगा, अगर रिजल्ट में दम नहीं होगा, ऐसी मैनिपुलेशन हो रहा होगा तो मैं बिल्कुल आप लोगों को मना करूंगा और मैं इस शेयर को बाई नहीं करूंगा, बाकी आप लोगों की मर्जी है। सो अभी चेक करेंगे पहले, ठीक है, आप लोग वीडियो के एंड तक देखिए।
सितंबर 2020 में 97 लाख का सेल 1.78, 1.34 करोड़, 2.74 करोड़। अच्छी बात है, जिस हिसाब की कंपनी हिसाब से सेल ठीक ठाक नजर आ रही है। एक्सपेंस देखिए, ये यही बात होगी कि आप लोग कमाते सौ रुपये और घर में खर्चा कर देते हैं एक सौ दस रुपया, तीन करोड़ का खर्चा है और कमा रही है कंपनी दो करोड़ रुपये, ठीक है। नेट प्रॉफिट पे चलते हैं, सेवेंटी टू लाख एडजस्टमेंट शुरू हो जाता है, उसके बाद वन लाख रुपीज़ ओनली, और वो लास्ट ईयर में सिर्फ वन लाख। सो क्वार्टरली रिजल्ट में इंप्रूवमेंट है ऐसा मैं बोल सकता हूँ, ठीक है, ठीक ठाक है। उसके बाद में कंपनी लॉन्ग टर्म में क्या करिए, टीटीएम परफॉर्मेंस कैसा है कंपनी का, ट्वेल्व ट्रेलिंग मंथ्स का वो डेटा चेक करते हैं, ठीक है। सोलह से है चार साल का डेटा, सेल नौ करोड़, सात करोड़, फिर पाँच करोड़, फिर पाँच, फोर, फोर एंड सिक्स, गिरा हुआ सेल नजर आ रहा है, आपने देख लिया होगा। एक्सपेंस देख सकते हैं बिल्कुल five six four and then seven, expense बढ़ा हुआ है। नेट प्रॉफिट देख सकते हैं थर्टी फोर लाख, लास्ट क्वार्टर में टू लाख, देन उससे पहले ठीक है टू लाख है। सो ठीक है, ग्रोइंग मोड में कम, प्रेजेंट मोड में कंपनी ग्रोइंग मोड में नजर आ रही है, ऐसा मैं बोल सकता हूँ। ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा, अनबायस्ड ओपिनियन दूंगा बिल्कुल, ठीक है। एक बार एक बैलेंस शीट जरूर चेक करेंगे इसका। रिजर्व देख सकते हैं फाइव करोड़ है, कर्जा है कंपनी के पास सिक्स करोड़ का, ठीक है। एसेट देख सकते हैं फोर्टी सिक्स करोड़। सो ठीक है, बैलेंस शीट उसी हिसाब से उतनी खास तो नहीं है, बट ठीक ठाक है मार्केट कैपिटल के हिसाब से। आगे एक बार और चीज़ देखना चाहेंगे इसके बारे में, शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में देख सकते हैं। प्रमोटर बिल्कुल गौर करके देखिए, जीरो प्रमोटर की, प्रमोटर के पास जीरो फीसदी हिस्सेदारी है। आप देख सकते हैं ये ठीक से अपडेटेड नहीं हुआ है, मैं इसके बारे में आप लोगों को बाद में दिखा दूंगा, ठीक है। सो नो बाद में क्या, पब्लिक हंड्रेड परसेंट है। डियर व्यूवर्स, मुझे लगा जीरो जीरो है। ऐसे स्टॉक से मैं तो बच के रहता हूं और आप लोगों को मैं यही सलाह दूंगा कि आप लोग भी ऐसे स्टॉक से बच के रहिए। बट फिर भी किसी को स्टॉक में इन्वेस्ट करना है तो स्टॉक Invest with RJ का यही सबसे थंब रूल है मार्केट में इन्वेस्ट करने का, चाहे वो कोई सा भी स्टॉक हो। उतना ही कैपिटल एलोकेट कीजिए जितना आप खोने के लिए तैयार रहते हैं। आप सौ दो सौ शेयर खरीद सकते हैं स्टडी पर्पज़ के लिए कि देखते हैं कि आप सही जाते हैं गलत जाते हैं। कई बार आप लोगों को एक्सपेरिमेंट भी करना होता है, तो सौ दो सौ क्वांटिटी आप लोग खरीद सकते हैं जस्ट फॉर स्टडी पर्पस, ठीक है। डियर व्यूवर्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और ये मत भूलिए, ये पेनी स्टॉक्स में कुछ भी दम नहीं है। जो मैं पेनी स्टॉक लाऊंगा वो काफ़ी दमदार होने वाला है। मेरे रडार पे एक और पेनी स्टॉक है, वो मैं डेफिनेटली आप लोगों को डिस्क्लोज करूंगा और संडे को वीडियो में बनाऊंगा कि मैं किस पेनी स्टॉक को कैसे सेलेक्ट करता हूं, मैंने कैसे ओरिएंट ग्रीन पावर को सेलेक्ट किया, एमटीएनएल को सेलेक्ट किया, जो उन्होंने मुझे इतना रिटर्न दिया। तो आप लोग भी इस वीडियो को जरूर देखना। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इवनिंग में मिलता हूँ आपसे। इवनिंग में बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में फिर ओवरव्यू देंगे, आप लोगों को मैं बताऊंगा, ठीक है। जो शेयर गिरे हुए हैं, बढ़े हुए हैं, उसके बारे में सब चीज़ बताऊंगा। तो आप लोग स्टे ट्यून्ड रहिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, फिर मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।